Hello everyone, welcome to Easy Engineering Classes. So students, previous video में हमने देखा था how to find a most frequent digit in a number, but उस प्रोग्राम में उस पर्टिकुलर कोड के अंदर एक हमारे पास प्रॉब्लम थी, या फिर आप कह सकते हो एक उसमें शॉर्ट कमिंग रहती है कि वहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक डिजिट दिखाएगा जो कि मोस्ट फ्रिक्वेंटली अकर हो रही है। जैसे कि अगर मैं फॉर एग्जांपल आपसे सिंपल एक चीज़ कहता हूँ यहाँ पे, और मैं आपको दिखाऊंगा कि उस पर्टिकुलर प्रोग्राम में क्या शॉर्ट कमिंग थी और हम उसको किस तरह से यहाँ पे पूरा कर सकते हैं और, और भी क्या वेरिएशंस हमारे पास हो सकते हैं एक Most Frequent Digit के प्रोग्राम के अंदर। तो जैसे कि उस पर्टिकुलर प्रोग्राम में क्या था, अगर मेरे पास कुछ एक नंबर इस तरह से one two three three four five five, अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि दो ऐसी डिजिट हैं जो सबसे ज़्यादा बार अकर हो रही हैं, मोस्ट फ्रिक्वेंटली हो रही हैं, एक तो है थ्री और एक है फाइव, बट वो वाला प्रोग्राम मेरा आउटपुट सिर्फ देता थ्री। ठीक है, मैं एक बार आपको रन करके भी दिखाता हूँ कि एक्चुअली में वहाँ पे क्या हो रहा था। ये हमारे पास प्रोग्राम था, हम देख चुके हैं इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को प्रीवियस वीडियो के अंदर। अब मैं यहाँ पे आपको इसको रन करके दिखाता हूँ और मैं इनपुट आपका सिमिलर, सिमिलर लूँगा, ये वाला इनपुट लूँगा one two double three four double five, and हम देखेंगे कि इसमें हमारे पास क्या आउटपुट आता है। सो Java, हमने इसको रन किया and one two double three four five five. तो मैंने यहाँ पे जैसे ही इस नंबर को एंटर किया, मुझे देखो यहाँ पे आउटपुट क्या मिला, digit three is the most frequent digit with frequency two. But यही एक प्रॉब्लम थी यहाँ पे कि सिर्फ और सिर्फ पहली डिजिट को ही वो शो कर रहा था। अब इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं आपको ये दिखाऊंगा कि कैसे आप सारी डिजिट जो सबसे ज़्यादा बार अकर हो रही हैं, जैसे कि यहाँ पे आउटपुट आना चाहिए थ्री एंड फाइव, क्योंकि वो दो बार अकर हो रही हैं। एक तो मैं ये करके दिखाऊंगा आपको और एक इन दोनों का मैं आपको सम करके दिखाऊंगा, Most Frequent Digit का सम हम किस तरह से कर सकते हैं। तो उन सबको शुरू करने से पहले अनअकैडमी के career as a software developer एक प्रोग्राम के बारे में मैं आपसे बात कर लेता हूँ। So it is a very good initiative by Unacademy where you can, uh, crack top brand tips on technical and interview round questions, how to join big tech brands आपको मिलेगा, आपका कोड शेफ प्रोफाइल किस तरह से आप इंप्रूव कर सकते हो, interviews of top tech leaders आपको देखने को मिलेंगे, पॉपुलर ऐप्स जैसे कि हो गई गूगल हो गया या फिर आपका, अ, जोमेटो हो गया, इन सब का आर्किटेक्चर किस तरह से होता है, सब कुछ आपको यहाँ पे समझने को मिलेगा। सो ये एक यहाँ पे इनका शेड्यूल है पूरा, इसके बारे में हम बात करेंगे। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप किस तरह से देख सकते हो करियर एज ए सॉफ्टवेयर डेवलपर का। So this is the link of the career as a software developer by Unacademy. इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। What you will get is live classes, access to industry expert, innovative courses, unlimited access आपको मिलेगा यहाँ पे। So there are top educators जो कि कोड शेफ के सेवन स्टार कोडर्स हैं, मेजर कंपनीज के अंदर काम करते हैं, जैसे कि अमेजन हो गया, गूगल हो गया, इन सब के जो डेवलपर्स हैं, कोडर्स हैं, वो आपको सिखाएंगे यहाँ पे। So you can see these are some of the upcoming courses of this particular program. So अगर मैं एक कोर्स के बारे में यहाँ से बात करूँ जो कि है accelerating development by Anuj Garg, तो आप इनका शेड्यूल देख सकते हो। सो ट्वेंटी एथ अगस्त से शुरू हो रहा है। This is the complete schedule जहाँ पे आपको ऊबर के प्रोडक्ट फीचर्स के बारे में देखने को मिलेगा, किस तरह से करते हैं, और ऊबर का क्लोन हम किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। So it is a very good initiative. तो ये यहाँ पे पूरा इनका टाइम टेबल एक तरह से। संडे को जो क्लासेस हो रही हैं वो यहाँ पे आपको लिखने को मिलेंगी। वेनसडे को यहाँ पे beating the odds by Arsh Goyal है। थर्सडे को यहाँ पे प्लेसमेंट टिप्स के ऊपर बात है। फ्राइडे को talking tech by Soumyajit project reviews होंगे यहाँ पे एंड सैटरडे की क्लासेस का यहाँ पे मैंने पूरा लिखा हुआ है। सो, अगर हम अन एक्सेलरेटिंग डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे जो कि अनुज गर्ग लेंगे जो कि हर सैटरडे और संडे आफ्टरनून होगा वन पी एम पे। सो, सबसे ज़्यादा अच्छी बात क्या है कि जो ये डिफरेंस है इसका बाकी सारे प्लेटफॉर्म से वो है आपको लाइव इंटरेक्शन मिलेगा। लाइव आपको इंटरेक्शन मिलेगा लाइव आपके वीकली प्रोजेक्ट्स होंगे। So it is a very good initiative that you can get and all of this at just a price of at just a price of nine ninety nine for a year. तो अगर मैं गेट सब्सक्रिप्शन में क्लिक करता हूँ यहाँ पे तो आप देख सकते हो नाइन नाइन्टी नाइन है। और अगर आप मेरा कोड यूज़ करोगे जो है A M seven two one nine, अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपको ये मिलता है सिर्फ एट नाइन्टी नाइन में। तो पूरे एक साल का आपको सब्सक्रिप्शन सिर्फ और सिर्फ एट नाइन्टी नाइन में यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, चलिए। सो दो प्रोग्राम हमें यहाँ पे करने हैं। एक तो करना है displaying all the frequency digits और एक करना है sum of all the sum of most frequent digits. तो जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे आपको कहा था कि अगर मेरे पास यहाँ पे इनपुट है कुछ इस तरह से, ये one two double three four double five, ठीक है, तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए, हमारे पास दो डिजिट आएंगे यहाँ पे थ्री एंड फाइव जो कि मोस्ट फ्रिक्वेंटली अकर हो रही हैं, ठीक है, और सम क्या आना चाहिए three plus five that is eight. अब इसको देखो करने के लिए क्या करना है आपको, पहली चीज़ तो हमें क्या करनी है, एक हमने एरे यहाँ पे स्टोर करा लिया था, वो हम प्रीवियस वीडियो के अंदर देख चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको जरूर देखिएगा। जहाँ पे कि इंडेक्स क्या है, इंडेक्स है आपका डिजिट इस तरीके से, और यहाँ पे हम एरे के अंदर क्या स्टोर करा रहे हैं, उस डिजिट की पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी, ठीक है, इतना हमने यहाँ पे देख चुके हैं। और उसी वीडियो में हम ये भी देख चुके हैं कि मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी हम किस तरह से निकालते हैं, ठीक है ना, मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी को निकालने का भी हम कोड देख चुके हैं उस पर्टिकुलर वीडियो में। तो सपोज यहाँ पे कुछ फ्रीक्वेंसी इस तरह से आती, जीरो की फ्रीक्वेंसी क्या है जीरो, वन की फ्रीक्वेंसी क्या है वन, टू की फ्रीक्वेंसी क्या है वन, ऐसी थ्री की फ्रीक्वेंसी क्या है यहाँ पे टू, फोर की फ्रीक्वेंसी क्या है यहाँ पे वन, फाइव की फ्रीक्वेंसी क्या है यहाँ पे टू, एंड सो ऑन। तो अब हमें ये पता है कि जो मेरी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है, मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, वो है टू। तो हमें क्या करना है, एक और लूप हमें यहाँ पे रन करना है और सिंपल हमें यहाँ पे चेक करना है कि क्या एरे जो हमारा है, सपोज एरे है ए, क्या एरे का इंडेक्स मैक्स फ्रीक्वेंसी के बराबर है। बस इतना सा आपको वेरिएशन करना है देखो, और प्रोग्राम आपके डिफरेंट डिफरेंट आपके सॉल्व होते चले जाएंगे। अगर एरे का इंडेक्स मैक्स फ्रीक्वेंसी के बराबर है तो हम उसको डिस्प्ले करा देंगे। अब देखो सबसे पहले जब जीरो के लिए चेक हुआ, क्या मैक्स फ्रीक्वेंसी टू के बराबर है, नहीं, तो ये डिस्प्ले नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, बट ये वाला आपका डिस्प्ले हो जाएगा, यानी कि हमारा थ्री डिजिट डिस्प्ले हो जाएगा। और साथ साथ हमें क्या करना है, sum is equals to sum plus I.
Sum is equals to sum plus I. तो इस तरीके से इस वेरिएशन से आपके ये दोनों प्रोग्राम सिंपली सॉल्व हो जाते हैं। So it is a very simple variation that you have to do in your program. चलो मैं आपको सीधा रन करके दिखा देता हूँ, इसका कोड लिख के दिखा देता हूँ। यहाँ तक हम देख चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, तो मैं इसको दोबारा से रिपीट नहीं करूँगा। यहाँ पे मैं सिंपल एक वेरिएबल ले रहा हूँ, सम इज इक्वल्स टू 0। ठीक है, ये हम एरे क्रिएट किए थे जिसके अंदर हमने एरे में डिजिट की फ्रीक्वेंसी को स्टोर कराया था। यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने बेसिकली मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को फाइंड आउट किया था। अब इस पर्टिकुलर चीज़ में हमें इंडेक्स निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं सारी वैल्यूज़ को प्रिंट कराना चाहता हूँ जो मोस्ट फ्रिक्वेंटली अकर हो रही है, तो इसको मैं यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ, मुझे इसकी जरूरत नहीं है। So now what you have to do is again run this loop, again run this loop, and now here what you have to do is compare it. Simple compare करना है आपको, and, and display this line here. और यहाँ पे इंडेक्स की जगह क्या प्रिंट कराएँगे हम, आई। सो इसको मैं थोड़ा सा अलग कर देता हूँ, digit plus I plus is the most frequent digit, ठीक है, और उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है हमारे पास यहाँ पे जो है मैक्स फ्रिक्वेंसी, तो देखो उसकी, आ, निकल के आएगी ही क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी हम निकाल ही चुके हैं यहाँ पे। And what you have to do is sum is equals to sum plus I. That's it. That's a simple thing that you have to do. And then print here sum dot system dot out dot println. So you can print sum of most frequent digit is plus sum. Okay, so that is the simplest thing that you have to do. This is the only variation that you have to do, और आपके ये दोनों वेरिएशन एक मोस्ट फ्रीक्वेंट डिजिट के प्रोग्राम के यहाँ पे सॉल्व हो जाएँगे। सो, एक बार इसको रन करके देखते हैं कि क्या कोई एरर तो नहीं रह गया है हमसे। And, uh, if there is no error then we will see, uh, execution of this particular code. So compile किया, so there is no error, then run this. So मैं यहाँ पे डालता हूँ one two double three four double five. अभी मैं वही वाला इनपुट लेता हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे आउटपुट में क्या आ रहा है, digit 3 is the most frequent, frequent digit with the frequency 2, digit 5 is the most frequent digit with frequency 2. Okay, so that is how you have to do this. That is how you have to do this, and it's a very simple program.
एक और इनपुट के लिए ले लेते हैं, इसमें हम तीन लेंगे, four five five six six suppose. तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको तीनों डिजिट उसने शो कर दी, थ्री भी कर दी, फाइव भी कर दी, सिक्स भी कर दी, और sum of most frequent digit क्या निकल कर आया आपका फोर्टीन। तो इस तरह से देखो सिंपल इस चीज़ में हमें क्या करना है ना, सिंपल आपको एक एरे क्रिएट करना आना चाहिए जहाँ पे आपने डिजिट्स की फ्रिक्वेंसी को स्टोर करा लिया। एक बार आपका एरे क्रिएट हो गया, उसके बाद आपके जितने भी वेरिएशंस होते हैं आप उस एरे के ऊपर सॉल्व कर सकते हो, बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। तो ये दो वेरिएशन मैंने आपको यहाँ पे दिखाए हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। आगे अगर आपको और भी कोई वेरिएशन आपको समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिख के बताइएगा, मैं उसको सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा और अगले वीडियो के अंदर मैं उसको आपको यहाँ पे कोड करके दिखा दूंगा। So this is all for this particular video. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.